Friends, welcome back to my channel. तो आज मैं आपके साथ में शेयर करने जा रही हूँ मूंग दाल मंगोड़े की रेसिपी। हम इसे तीन तरीके से बनाएंगे। बहुत ही क्रिस्पी बनते हैं। आपको इसमें ना ही चावल का आटा यूज़ करना है, ना ही कोई सोडा यूज़ करना है। बहुत ही इजी, टेस्टी और सिंपल रेसिपी है। आप इसे अपने घर पर ज़रूर ट्राई करिएगा। बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर हमने ली है मूंग की दाल। यहाँ पर ये मैंने तीन कप मूंग की दाल ली है। आप अपने हिसाब से जितना आपके घर पर दाल यूज़ हो उस हिसाब से ले लेना। और आप इसे ओवरनाइट के लिए या फिर थोड़ा सा गुनगुने पानी में कम से कम चार से पाँच घंटे के लिए सोक करके रख देना। और यहाँ पर आपको ना छिलके वाली दाल लेनी है और इसके जो छिलका है ना भीगने के बाद अलग हो जाता है, इसको आपको अलग नहीं करना है, इससे भी आपको दाल के साथ में पीसना है। और दाल में ना आपको बिल्कुल भी पानी नहीं डालना है पीसते वक्त, क्योंकि इसमें काफ़ी मॉइस्चर होता है और ये बहुत आराम से पीसकर तैयार हो जाती है। तो बस यहाँ पर इसको हमने पीस कर तैयार कर लिया है। या देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी। इसमें ना मैं आपको बता देती हूँ, आपको बिल्कुल हल्का सा दरदरा इसमें रहने देना है। ये देखिए इस तरीके से ना बहुत बारीक बारीक सा, बिल्कुल पेस्ट नहीं बनाना है आपको इसका, इस तरीके से रखना और पीसते वक्त पानी भी नहीं डालना है। तो बस अब इसे हम एक बर्तन में निकाल लेते हैं। आप ना इसे कुछ ऐसे फैले हुए बर्तन में निकालना। और अब यहाँ पर हम इसमें डालेंगे हरी मिर्च। तो यहाँ पर मैंने पाँच से हरी मिर्च ले ली है, जिसे मैंने इस तरीके से थोड़ा रफली कट कर लिया है। आपको ज़्यादा लगे तो कम कर सकते हैं, बाकी हरी मिर्च का टेस्ट ना इसमें अच्छा लगता है। और जब वो ऑयल में अच्छे से सिक जाती है ना तो वो और अच्छी लगती है। बाकी ये डिपेंड करता है आपके टेस्ट पर। अब बस इसी के साथ में यहाँ पर हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर। और यहाँ पर आपको लेना है एक चम्मच साबुत धनिया, जिसे ना आप इस तरीके से क्रश कर लेना, जैसे अदरक कूटते हो ना उसी में साबुत धनिया को कूट लेना। और थोड़ा सा इसमें जाएगा अजवाइन, रब करके डाल देना, फ्लेवर अच्छा आता है। और डाल देना आप इसमें नमक स्वाद अनुसार। और यहाँ पर ना आपको डालना है अच्छी क्वांटिटी में हरा धनिया। हरा धनिया जितना अच्छे से डालोगे ना, रिजल्ट क्रिस्पी होने का इसमें भी अच्छा आता है। तो हरा धनिया अच्छे से डाल देना। साथ में यहाँ पर इसमें डाल देना आप हींग। मगौड़े में ना इनका फ्लेवर थोड़ा आप अच्छे से डालोगे ना तो टेस्ट आपको अच्छा लगेगा। और बस आपको इसे अच्छे से मिक्स करके तैयार करना है। इसमें भी आपको पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है।
ऐसा भी नहीं है कि आपको इसे बहुत फेंटना है, कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, बस चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना। तो यहाँ पर ये बनकर तैयार हो गया है। ये तो हो गया है, लेकिन अब इसके मंगोड़े आप तेल में कैसे डालेंगे? आपको क्या करना है, थोड़े अमाउंट में बैटर लेना है, हाथों पर हल्का सा फ्लैट करना है, फिर आपको इसे तेल में छोड़ना है। और ये इस तरीके से ना पकौड़े की तरह से बड़ा साइज़ में ऐसे मत करना, हाथों पर हल्का सा फ्लैट किया और बस तेल में आपको इसे डाल देना है। अब इसी में से जो दूसरे वाले वो कैसे बनेंगे, सिंपली आपको कच्चा आलू लेना है, उसे छील लेना है, वॉश कर लेना है और इस तरीके से पतला पतला आपको इसको कट कर लेना है। यहाँ पर हमने ना आलू के चार पीसेस किए हैं, तो आलू के ना छोटे छोटे पीसेस ही आपको करने हैं, तभी ना वो हर बाइट्स में अच्छे लगेंगे। आपको क्या करना है, सिंपली दाल में ऐसे हल्का सा कोट करके इसको डालना है, या फिर मैं आपको बता देती हूँ, थोड़ा सा दाल का मसाला लेना और आलू में अच्छे से मिक्स कर देना, और ध्यान रखना दाल कम होगी आलू ज़्यादा होंगे। यहाँ पर कढ़ाई में हमने लिया है सरसों का तेल और इसे ना आप अच्छे से गर्म होने देना, और आप चाहें तो रिफाइंड ले सकते हैं, बट अच्छा टेस्ट और अच्छा क्रिस्पीनेस सरसों के तेल में ज़्यादा अच्छा बनता है। तो मैं आपको ये थोड़ा सा बैटर लेना है, फ्लैट करना है और ऑयल में छोड़ देना है। देखेंगे आप तेल में अभी भी धुआँ निकल रहा है और आपको फ्लेम को फुल ही रखना है, क्योंकि बैटर आप देख सकते हैं कितना गीला होता है। और अगर तेल अच्छा गर्म नहीं होगा तो क्या होगा, वो ऑयल को एब्जॉर्ब कर लेगा। यदि आपको अच्छा रिजल्ट चाहिए तो उसके लिए ऑयल का टेम्परेचर अच्छा गर्म होना चाहिए। तो यहाँ पर एक बार में जितने मगोड़े आ जाए उसके बाद में हल्का सा आप इसको ऐसे कर देना ताकि इसका जो सरफेस एरिया है वो भी थोड़ा सा ऑयल से कोट हो जाएगा, तो हल्का सा ना वो सेट हो जाता है। और जब तक ये मगोड़े थोड़ा सा सिक कर सेट नहीं हो जाते तब तक आप इसको पलटना नहीं, क्योंकि स्टार्टिंग में तो ये सॉफ्ट रहते हैं। तो बस यहाँ पर इसको ना आप ऐसे भी चेक कर लेना, बाकी आप इसको अच्छा गोल्डन कलर आने तक फ्राई होने देना, क्योंकि पहले तो ये सिकना शुरू होते हैं, उसके बाद में ये क्रिस्पी होना शुरू होते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको फास्ट फॉरवर्ड में दिखा रही हूँ, बट काम ध्यान रखना फुल फ्लेम पर करना है और अच्छा गोल्डन कलर आने तक आपको इसे फ्राई करना है। इसी तरीके से हम सेकंड बैच भी फ्राई करेंगे, उसमें भी आपको सेम प्रोसेस फॉलो करना है। तेल अच्छा गर्म हो, जितने मकोड़े आ जाए उसमें डाल देना, और जब ये थोड़ा सा सिक जाए उसके बाद में बीच बीच में पलटते हुए आपको इसे अच्छा गोल्डन कलर आने तक फ्राई करना है। और मंगोड़े आलू के हो या सादा हो, वो आपको ना ज़्यादा बड़े बड़े नहीं बनाने हैं, छोटे छोटे बनाने हैं, तो ज़्यादा क्रिस्पी बनते हैं। यहाँ पर ये हमारे थोड़े से आलू वाले और थोड़े से प्लेन वाले सिक्कर तैयार हो गए हैं। सर्व कर लेते हैं इसे।
आपको दोनों तरह के बनाने हैं, आप दोनों तरह के बना सकते हो। आपको प्लेन वाले बनाने हैं, आप प्लेन वाले बना सकते हो। तो यहाँ पर आप इसे टमाटो केचप या हरी चटनी के साथ में सर्व कर सकते हो। तीसरा तरीका है, थोड़े से हम ले लेते हैं दोनों ही तरह के मंगोड़े। और यहाँ पर हमने मूली को ना थिक वाले में ना कद्दूकस कर लिया था। तो ये मूली इसके ऊपर इस तरीके से रख देते हैं और इसके ऊपर डाल देते हैं ये हरी वाली चटनी। यहाँ पर ना मेरे पास एक मसाला है जिसमें सफ़ेद नमक, काला नमक, लाल मिर्च पाउडर, ज़ीरा पाउडर, चाट मसाला मिक्स करके मैंने बना के रखा है। तो यहाँ पर ये देखिए हमारा तीसरा तरीका भी तैयार। मंगोड़े, ऊपर से मूली और चटनी, ट्राई ज़रूर करना ये कॉम्बिनेशन, बहुत ही क्रिस्पी बनते हैं। ना ही कोई चावल का आटा, ना ही इसमें हमने सूजी डाली है, मैदा डाला है इसको क्रिस्पी करने के लिए, ना कोई सोडा यूज़ किया है। हमने इसमें बहुत सिंपल और इजी तरीके से बताया है। तो पसंद आए तो लाइक, शेयर और कमेंट करना मत भूलना। Thank you.